नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ निशा। बिहार सरकार के गृह विभाग ने अधिसूचना जारी कर बिहार के नए डीजीपी के नाम की घोषणा कर दी है। बिहार कैडर के 1990 बैच के आईपीएस ऑफिसर R S Bhatti यानी कि रा-, राजविंदर सिंह भट्टी को डीजीपी बनाया गया है। R S Bhatti एसके सिंघल की जगह पर चयनित किए गए हैं। आज एसके सिंघल का कार्यकाल खत्म हो रहा है, वहीं R S Bhatti का कार्यकाल शुरू हो रहा है, जो कि अगले आदेश तक जारी रहेगा। आपको बताते चले कि R S Bhatti के नामों की चर्चा हर जगह खूब हो रही है। R S Bhatti अपराध को नियंत्रण करने में जाने जाते हैं। कहा ऐसा जा रहा है कि R S Bhatti एक कड़क ऑफिसर के रूप में जाने जाते हैं। हालांकि उनकी कई ऐसी चर्चित कहानियां हैं जिसे आपने सुना ही होगा, लेकिन हम आपको आज कुछ ऐसी कहानियां बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। ये उस वक्त की बात है जब लालू प्रसाद यादव मुख्यमंत्री के रूप में कार्यरत थे और लालू प्रसाद यादव ने छुट्टी पर गए R S Bhatti को Amritsar plane भेजकर वापस बुलाया था एक मिशन के लिए। तो क्या है वो कहानी, हम आपको पूरी विस्तार से जानकारी देते हैं। ये उस वक्त की बात है जब लालू प्रसाद यादव बिहार के मुख्यमंत्री थे। उन दिनों राजविंदर सिंह भट्टी गोपालगंज के पुलिस कप्तान हुआ करते थे। छपरा जिले में उस वक्त डॉक्टर के पुत्र का अपहरण हो गया था, जिसके बाद अपहरण से नाराज प्रदेश के सरकारी और निजी डॉक्टरों ने हड़ताल कर दी थी। डॉक्टरों के हड़ताल के 11 दिन बीत गए, लेकिन अपहृत युवक का कोई अता पता नहीं चला था। दबाव यह था कि डॉक्टरों की हड़ताल खत्म हो जाए, जिसके बाद डॉक्टरों के प्रतिनिधिमंडल को मुख्यमंत्री लालू प्रसाद से मिलने के लिए लाया गया। लालू प्रसाद भी परेशान थे। डॉक्टरों ने कहा कि बस एक मांग हमारी मान लीजिए, इस केस को R S Bhatti को सौंप दिया जाए। लालू प्रसाद ने तुरंत उनकी बात मान ली और भट्टी को तलाशा जाने लगा तो पता चला कि R S Bhatti छुट्टी पर गए हुए हैं। जिसके बाद उनके चंडीगढ़ स्थित आवास पर फोन लगाया गया। वहां मालूम हुआ कि वह Amritsar के धार्मिक आयोजन में शामिल होने गए हैं, जहां पर उनसे संपर्क साधा गया। जिसके बाद संपर्क होने के बाद राज्य सरकार ने विमान भेजकर भट्टी को Patna लैंड करवाया। लालू प्रसाद ने भट्टी को छपरा वाले अपहरण केस के बारे में बताया, जिसके बाद भट्टी ने अपना ऑपरेशन शुरू कर दिया। आसपास के 5-6 जिलों से टॉप 5 अपराधियों की सूची ली और अपने मिशन में जुट गए। और फिर आखिरकार उन्होंने अपराधियों के चंगुल से उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से अपहृत युवक को बरामद कर लिया, जिससे साफ जाहिर होता है कि R S Bhatti अपराध को नियंत्रण करने में कितने सफल थे। वहीं कुछ और कहानियां भी ऐसी हैं जिन्हें हम आपको बताएंगे। एक कहानी है केशव कुंवर की।
R S Bhatti 1900 बैच के आईपीएस हैं, जो प्रोबेशन के रूप में नवगछिया भेजे गए थे। तब वहां केशव कुंवर नाम का एक दुर्दांत आतंक था। फिल्मी स्टाइल में R S Bhatti ने उसे केले से लदे ट्रक में छिपकर पकड़ने गए थे, पर बात नहीं बन पाई, जिसके बाद उस अपराधी को उन्होंने बाढ़ से पकड़ लिया था। और ऐसी भी और कई कहानियां हैं जो R S Bhatti के लिए चर्चित हैं। आपको साथ ही यह भी बताते चले कि R S Bhatti IPS बनने के पहले चार्टर्ड अकाउंटेंट के रूप में कार्यरत थे। R S Bhatti का जन्म 27 सितंबर 1965 को हुआ है। भारतीय पुलिस सेवा में आने के पूर्व वह लंदन में एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर चुके हैं। पंजाब मूल के भट्टी जिला तरन तारन गांव के जामाराय के रहने वाले हैं। तो ये थी R S Bhatti से जुड़ी कुछ रोचक कहानियां, जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। साथ ही साथ आपको बता दे चले कि R S Bhatti के नाम से ही सभी अपराधी काफी डरे सहमे हो जाते हैं, जिसके बाद अब बिहार में उनको बिहार की कमान सौंप दी गई है, जिसके बाद कहा ऐसा जा रहा है कि बिहार में अब अपराध का ग्राफ काफी घट जाएगा। अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।